Competition Hub के वीडियो लेक्चर में स्वागत है आपका। और आज मैं आपको हिंदी पार्ट टू के तहत तद्भव और तत्सम के बारे में बताऊंगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है फॉर अगर आप एग्जाम में बैठते हैं बिहार दरोगा सब इंस्पेक्टर, या आप टीईटी के एग्ज़ाम में बैठते हैं, या आने वाले एसएससी जीडी के एग्ज़ाम में बैठते हैं, तो वहाँ पे हिंदी सब्जेक्ट से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और 25 क्वेश्चंस लगभग आपके एसएससी जीडी में भी पूछे जाएंगे। और केंद्रीय विद्यालय और सीटीईटी जो भी आप टीचर से रिलेटेड एग्ज़ाम देते हैं तो वहाँ भी आपका लैंग्वेज भाषा वन में आपको यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं। तो आज मैं आपको ट्रिक के साथ आपको तद्भव और तत्सम बताने जा रहा हूँ, किस प्रकार से आप पकड़ेंगे कि ये तत्सम है या तद्भव है। तो सबसे पहले मैं इसका परिभाषा डिफिनीशन के साथ समझा रहा हूँ, आप अच्छे से एक बार बस सुनिए इसको। हिंदी भाषा में शब्दों का वर्गीकरण उत्पत्ति के आधार पर चार वर्गों में किया जाता है, उत्पत्ति के आधार पर, ठीक है। तो पहला है उत्पत्ति या इतिहास की दृष्टि से, दूसरा रचना या बनावट के आधार पर, और तीसरा है प्रयोग या व्याकरण के आधार पर, और चौथा है अर्थ के अनुसार। तो हिंदी भाषा में जो शब्दों का वर्गीकरण हुआ है, इन्हीं चार प्रकार से शब्दों का जो है वर्गीकरण किया जाता है इन्हीं आधार पर। तो जिसमें कि सबसे महत्वपूर्ण है आपके उत्पत्ति के आधार पे, कहाँ से उत्पत्ति हुआ इसका, उसके आधार पर ये शब्द को चार भागों में मुख्यतः बांटे गए हैं। जैसे है तत्सम, उसके बाद है तद्भव, और तीसरा है आपका देशज, चौथा है विदेशज, और एक आता है संकर, जो कि मिल के बना हुआ है संकर। जैसे संकर नस्ल हाइब्रिड होता है, उसी प्रकार से एक और संकर आता है, लेकिन उसके बारे में उतना हम नहीं पढ़ेंगे। फिलहाल हम तत्सम तद्भव के बारे में आज जानकारियां इकट्ठा करेंगे और उसके बारे में बताएंगे कि आप इसको कैसे पकड़ेंगे कि ये तत्सम शब्द है या तद्भव शब्द है। तो तत्सम कहते किसको है? तत् मतलब उसी समान, उसके समान, मतलब सम मतलब समान होता है, तत् मतलब उसी प्रकार, उसी के समान। तो ये शब्द जो तत्सम बना है, जिसका अर्थ होता है उसके समान, यानी संस्कृत के ऐसे शब्द जो हिंदी में ठीक उसी तरह प्रयोग किए जाते हैं जैसे कि वो पहले संस्कृत में प्रयोग किए जाते थे, तो उनको हम तत्सम बोलते हैं। तो जैसे उदाहरण है आपका सर्वदा, इसको संस्कृत में भी हम इसी प्रकार से लिखेंगे और हिंदी में भी इसी प्रकार से लिखते हैं, इसलिए हम तत्सम इसको बोलते हैं कि उसी के समान, जिस प्रकार से हम संस्कृत लिखते थे उसी प्रकार से हम इसको भी हिंदी में लिखते हैं। सर्वदा, राष्ट्र, सूर्य, पत्र, चंद्र, दुग्ध, घृत, गृह, कर्म। देखिए ये वाकई में संस्कृत के शब्द हैं, लेकिन हम हिंदी में भी उसी प्रकार से लिखते हैं जिस प्रकार से हम इसको संस्कृत में प्रयोग में लाते थे, इसलिए ये तत्सम है, ठीक है। और मैं अभी आगे आपको बताऊंगा ट्रिक किस प्रकार से आप पकड़ेंगे कि ये तत्सम है या तद्भव है।
दूसरा है तद्भव, यानी उत्पन्न होना, भव मतलब होना, तद उसके बाद होना, उत्पन्न होना यानी विकसित होना। कोई भी शब्द जब विकसित हुआ है संस्कृत से उत्पन्न होकर विभिन्न कालखंडों में प्राकृत, पाली, अपभ्रंश से होते हुए हिंदी भाषा में आए हैं। जैसे आ, मतलब उसकी विकृति आती गई, संस्कृत की विकृति आती गई और उसमें विकास हुआ, एक नया उत्पन्न हो गया, उसी से पैदा ले लिया एक नया शब्द, उसको हम तद्भव कहते हैं। जैसे कृष्ण, कृष्ण शब्द से हम आ, मतलब कृष्ण जो संस्कृत शब्द है वो आगे आकर कान्हा हो जाता है, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, तद्भव हो गया। यानी संस्कृत में ही जब विकार, संस्कृत के शब्द में ही हम विकार उत्पन्न कर दिए या बोलते बोलते उसमें विकृति ला दिए तो वो भाषा तद्भव आ गया है, ठीक है। अब देखिए इसको पहचानिएगा कैसे कि तत्सम है या तद्भव है, और बराबर एग्जाम में एक या दो क्वेश्चंस यहाँ से तत्सम तद्भव पहचानने के लिए आ जाते हैं, जहाँ पर खास करके हिंदी लैंग्वेज से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उस एग्जाम में। जैसे है यहाँ तत्सम तथा तद्भव पहचानने के नियम और ट्रिक, ठीक है। सबसे पहला नियम, अगर आप देखते हैं अक्षर, अगर अक्षर शब्द है तो ये याद रखेंगे कि अक्षर शब्द जो है प्रायः तत्सम शब्द में ही होते हैं। अक्षर शब्द जो होते हैं तत्सम शब्द में ही प्रयोग किए जाते हैं। जैसे आपके तत्सम मतलब संस्कृत से जो हिंदी में आ गए हैं डायरेक्ट, तो क्षति, क्षत्रिय, नक्षत्र, क्षीण, शिक्षक, लक्ष्य, उपेक्षा, ठीक है। तो ये सब जो भी हैं वो अक्षर से शुरू हैं या अक्षर बीच में भी है, तो अक्षर आए हैं तो ये लगभग तत्सम ही होते हैं। दूसरा है तद्भव, सॉरी नियम दो, प्रायः तत्सम में वो वर्ण तद्भव में वो हो जाता है। जो शब्द जैसे कई बार आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे कि इसका तत्सम रूप क्या होगा या इसका तद्भव रूप क्या होगा, तो जो वो वर्ण से स्टार्ट हुए हैं वो तद्भव में क्या हो जाते हैं, वो हो जाते हैं, और जो ब वाले हैं वो तत्सम में क्या हो जाते हैं, वो हो जाते हैं। जैसे वनिक, वनिक से बना है बनिया, ठीक है, तो वो बदल के ब हो गया और तत्सम से तद्भव बन गया है, वो ब में बदल गया। वर्षा, वर्षा से क्या बन गया, बरसात, ठीक है, बरसात बन गया, ब से वो, वक, वक से बगुला बन गया, ठीक है। वर यात्रा से बारात बन गया, विवाह से ब्याह बन गया, वानर से बंदर बन गया, विद्युत से बिजली बन गया, ठीक है। इसी प्रकार नियम तीन में हम देखेंगे जो तालव्य स्व है होता है, नियम नियम तीन में मैंने बताया है, प्राय जिन तत्सम में तालव्य स्व होता है उनके तद्भव में वो क्या हो जाते हैं, दंत स्व हो जाते हैं। जैसे श्यामला, श्यामला को आप क्या बोलेंगे, तद्भव में सांवला। साग को क्या बोलेंगे, साग। ससुर को क्या बोलेंगे, ससुर। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा पूछ चुका है, मतलब ससुर का पूछ सकता है कि तत्सम क्या होगा या ससुर का तद्भव क्या होगा, तो इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। मैं नीचे दस क्वेश्चन दे के आपको समझा दूंगा। नेक्स्ट है आपका नियम चार, प्रायः री का प्रयोग तत्सम शब्दों में किया जाता है। तत्सम ठीक है। जैसे श्रृंगार, री लगा श्रृंगार, श्री री का प्रयोग करती हैं तो उसका क्या हो जाता है? सिंगार। घृत का क्या हो जाता है? घी। भ्रातृ भ्रार्या भाभी, मृतिका मिट्टी, ठीक है। तो इस प्रकार से री शब्द का प्रयोग जो है प्रायः तत्सम में शब्दों में हो जाता है, ठीक है, उसको हटा दिया जाता है। री का प्रयोग जो है प्रायः हटा दिया जाता है तद्भव में। अब है नियम, विसर्ग का जब प्रयोग होता है, वैसे विसर्ग जहां भी आता है संस्कृत शब्दों में होता है, तो हिंदी में उसको उसी रूप में प्रचलित हो जाते हैं वो। जैसे कपूर, जहां देखिए कपूरा को हम बोलते हैं कपूर, ज्येष्ठा को हिंदी में क्या बोलते हैं? ज्येष्ठ। तो जो आपका विसर्ग है वो हट के वो सेम ही रह जाता है। तो हम अगर किसी भी तत्सम में या संस्कृत के शब्द में विसर्ग है तो उसका जो तद्भव रूप होगा सिर्फ विसर्ग हटा के हम जान जाएंगे कि इसका तद्भव रूप है। तो इसी प्रकार से कुछ क्वेश्चंस जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो अभी तक पूछे जा चुके हैं तत्सम और तद्भव से रिलेटेड, उसको आप एक बार देख लीजिए। महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर, जैसे सिंह, सिंह शब्द का तत्सम रूप क्या है? तो मैंने आपको बताया था कि तत्सम में री आ जाता है, नहीं तो आप ऑप्शन में वहां पे देख के आप खोज लेंगे। जैसे प्रिय, री का यहाँ पे पिया हो गया, गिद्ध का गिद्ध हो गया, री हट जाता है, तद्भव रूप में री हट जाता है। गेहूं को गोधूम बोला जाता है। गोबर का तत्सम रूप गोविष्ट होता है, ठीक है, क्या होता है? गोविष्ट। अंगीठी का अग्निष्ठिका, क्या होता है अंगीठी का? ये सब क्वेश्चन पूछे हुए हैं, तो इसको आप अच्छे से देख लीजिए। अग्नि का क्या, अंगीठी का क्या हो जाता है? अग्निष्ठिका। खाट का खटवा, क्या हो जाता है? खाट का खटवा। दाहिनी का तत्सम रूप होता है दक्षिण, यहाँ पे देखिए छ अक्षो जो कि तत्सम का रूप होता है। ससुर का स्वसुर अभी मैंने बताया। चूरन का चूर्ण जो कि री है यहाँ पे चूर्ण ऊपर रेप, तो यहाँ पे आपका चूरन हो गया, ठीक है। तो ये सब क्वेश्चंस बराबर एग्जाम में इस टाइप के तत्सम तद्भव से पूछे जाते हैं, ठीक है। तो मैंने जस्ट आपको एक आइडिया दिया तत्सम तद्भव होते क्या हैं, ठीक है। तो संस्कृत से जो उसी रूप में आ गए उसको तत्सम बोला गया और जिनमें विकृति आ गई उनको तद्भव बोला गया, ठीक है, तद्भव बोला गया। देशज और विदेशज, जो देश की भाषा है, जो देश में हम जैसे बहुत सारी भाषा जो है कॉमन भाषा हो जाता है लोगों का, तो जैसे लाठी, लाठी क्या देशज भाषा है, जैसे डिबिया, लाठी, तो ये सब देश देश में प्रयोग किए जाने वाले भाषा हैं। विदेशज जो विदेशों से आए, जैसे इंग्लिश लैंग्वेज आप बोलते हैं विदेशज, जैसे कुछ भाषा आप विदेश से जो आते हैं उनको विदेशज बोला जाता है। तो इनके बारे में आगे आपको अध्ययन करवाऊंगा। फिलहाल जो इम्पोर्टेंट था तत्सम तद्भव, इसके बारे में अच्छे से आप देख लें, सुन लें। अगर आपको अच्छा लगता है मेरा चैनल तो इसको सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें। ये आपको ये वीडियो जो है आपको T T, S T T, चाहे आप S S C G D exam में बैठें, चाहे हिंदी जहां पर भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे वहां पे आपको ये मदद ज़रूर देगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much watching for this video.